नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम अभिषेक है, आप देख रहे हैं Catchy technical. आज के वीडियो में बताने वाला हूं Bank Of Baroda के जो ग्राहक सेवा केंद्र होते हैं, जैसे कि आपने सुना होगा Bank Of Baroda की ग्राहक सेवा केंद्र, उसमें आपको कौन सी सर्विसेज पे क्या कमीशन मिलता है, ये पूरी जानकारी इस वीडियो में दिया जाएगा। तो वीडियो में आगे बढ़ने से पहले अगर आप हमारे चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें, जिससे आपको लेटेस्ट बैंकिंग सुविधाएं जितनी भी सर्विसेज आती हैं वो आपको पहले अपडेट मिल पाए। तो चलते हैं कंप्यूटर स्क्रीन पे और जानते हैं कि Bank Of Baroda के जो ग्राहक सेवा केंद्र होते हैं उसमें कौन सी सर्विस पे क्या कमीशन मिलता है, पूरा लाइव वीडियो इसमें दिया गया है। चलते कंप्यूटर स्क्रीन पे और देखते हैं।
आप देख सकते हैं यहाँ पे एनेक्सर फोर दिया हुआ है, यहाँ पे commission available for BC service यहाँ पे लिखा हुआ है। आप देख सकते हैं Bank Of Baroda का ये कमीशन चार्ट है। सबसे पहले जो हम लोग आते हैं यहाँ पे एक्टिविटी है, commission for kiosk model BC दिया हुआ है। यहाँ पे पेमेंट जो मोड है ऑनलाइन क्रेडिट होता है। तो सबसे पहला जो ऑप्शन है opening of saving bank account under non e K Y C. अभी अगर नन ई के वाई सी से आप खाता खोलते हैं तो पाँच रुपये आपको अकाउंट पर मिलेगा और उसमें कोई भी फंड नहीं जमा करते हैं। तो अगर आप नन ई के वाई सी में अगर आप फंड जमा करते हैं तो आपको दस रुपये तक मिलेगा। इसके अलावा यहाँ पे आप देख सकते हैं opening of saving bank account under e K Y C, हम लोग जो CSP होते हैं वो यही खाता ज़्यादातर खोलते हैं। इसमें आपको दस रुपये पर अकाउंट मिलेगा और बिना कोई फंड जमा किए हुए। अगर आप उसमें सौ रुपया से ऊपर फंड जमा करते हैं तो पच्चीस रुपये पर अकाउंट मिलेगा। यहाँ पे ओपनिंग ऑफ रेकरिंग डिपॉजिट, अगर आप आरडी करते हैं, एक आरडी करते हैं तो आपको दस रुपये पर अकाउंट आपको दिया जाएगा। उसके अलावा आप चौथे नंबर पाएंगे ओपनिंग ऑफ फिक्स डिपॉजिट, अगर आप फिक्स करते हैं एक लाख पर अकाउंट थ्राउट ओनली, मतलब एक अकाउंट से एक लाख तक आप कर सकते हैं। इसमें आपको zero point four zero percent of deposit amount, जो भी अमाउंट जमा करते हैं उसमें zero point four zero percent एक रुपये से बीस रुपये तक ही मिलते हैं। इसके अलावा पाँचवें नंबर पर हम लोग आते हैं cash deposit other than AePS, मतलब cash deposit other than AePS में बीस हज़ार रुपया पर डे कर सकते हैं। इसमें भी आपको सेम कमीशन देखने को मिल जाता है, zero point four zero percent, एक रुपये से बीस रुपये तक प्रति ट्रांजेक्शन। उसके अलावा छठे नंबर पर आते हैं cash deposit AePS on us, अपने बैंक में कैश जमा करना हो तो आधार कार्ड से जमा करते हैं, बीस रुपये सॉरी बीस हज़ार पर डे लिमिट है। इसमें भी आपको सेम कमीशन है, एक रुपये से पच्चीस रुपया। कैश डिपॉजिट यूजिंग रुपये कार्ड से जमा करते हैं ऑफर्स जो अदर ट्रांजैक्शन है उसमें दस हज़ार तक जमा कर सकते हैं। इसमें आपको कमीशन एक रुपये से बीस रुपये पर ट्रांजैक्शन आपको दिए जाते हैं। इसके अलावा आठवें नंबर पे आते हैं cash withdrawal other than AePS, यहाँ पे आठवें नंबर पे आपको दस हज़ार पर डे का ट्रांजैक्शन दिया गया है। इसमें भी सेम कमीशन आपको देखने को मिल जाता है, zero point four zero percent amount एक रुपये से बीस रुपये पर ट्रांजैक्शन। इसके अलावा हम लोग cash withdrawal using AePS on us, मतलब अपने बैंकों का आधार कार्ड से जब निकासी करने के लिए आपको बीस हज़ार पर डे दिया गया है। इसमें कमीशन के मामले में आप देखेंगे तो zero point four zero percent एक रुपये से पच्चीस रुपये पर ट्रांजेक्शन दिया गया है। मैक्सिमम आपको पच्चीस रुपये तक ही मिल पाएंगे।
दसवें नंबर पर आते हैं cash withdrawal AePS of us, मतलब दूसरे बैंकों का आधार कार्ड से और एटीएम कार्ड से निकालते हैं तो आपको दस हज़ार पर अकाउंट दिया जाएगा। पर डे का जो दस हज़ार लिमिट है वही दिया जाएगा। यहाँ पे कमीशन की बात करें, इसमें भी आपको एक रुपये से मैक्सिमम बीस रुपये तक ही दिए जाएंगे। इसमें ग्यारहवें नंबर पर आते हैं remitter fund transfer bank outside the bank with Aadhaar number. Aadhaar number से फंड ट्रांसफ़र करते हैं तो आपको बीस हज़ार पर डे का लिमिट दिया जाता है। इसमें आपको एक परसेंट मिलता है, मिनिमम एक रुपये से दस रुपये तक ही मिल पाएंगे। आपको बारहवें नंबर पे आते हैं remitter fund throughout fund transfer throughout N E F T. N E F T करते हैं तो आपको दस हज़ार पर अकाउंट पे लिमिट दिया जाता है। इसमें आपको कमीशन एक रुपये से बीस रुपये तक दिए जाते हैं। इसके अलावा हम लोग तेरहवें नंबर पे आते हैं। तेरहवें नंबर पे आने के बाद आप देखेंगे I M P S transaction. अगर आप I am P S कोई अदर बैंक में पैसे भेजते हैं तो दस हज़ार पर डे का लिमिट दिया गया है। पर डे आप दस हज़ार भेज सकते हैं किसी भी अदर खाते में। उसमें आपको कमीशन के मामले में एक रुपये से बीस रुपये तक मैक्सिमम दिया जाता है। I M P S transfer transaction transfer दिया गया है, इसमें भी दस हज़ार रुपये पर अकाउंट दिया गया है। इसमें भी कमीशन में एक रुपये से दस रुपये तक दिया गया है। उसके अलावा चौदहवें नंबर पर आते हैं deposit in to loan account, मतलब लोन अगर खाते में जमा करते हैं करना लिमिट आपको उनचास हज़ार रुपये पर डे का दिया गया है। लोन खाते में जमा करने के लिए उनचास हज़ार तक जमा कर सकते हैं। इसमें आपको कमीशन में एक रुपये से बीस रुपये पर ट्रांजेक्शन दिया जाएगा। मैक्सिमम आपको यहाँ पे बीस रुपये तक ही मिलेगा। पंद्रहवें नंबर पर आते हैं पासबुक प्रिंटिंग। पासबुक प्रिंटिंग करने पे आर एस एक रुपये का पर ओकेशन दिया जाएगा। इसके अलावा सोलहवें नंबर पे आते हैं आधार सीडिंग। अगर आप आधार जोड़ते हैं तो आपको तीन रुपये पर account duly verification by branch, branch से अप्रूव हो जाता है तब आपको पर अकाउंट पे तीन रुपये दिया जाता है। प्रधानमंत्री जीवन ज्योति बीमा फॉर फ्रेश ऑनलाइन, नया ऑनलाइन करते हैं तो आपको इनरोलमेंट इन फर्स्ट क्वार्टरली में आपको तीस रुपये पॉलिसी मिलता है, सेकेंड क्वार्टर में आपको बाईस से पचास रुपये पर पॉलिसी मिलता है और थर्ड क्वार्टर में पंद्रह रुपये पॉलिसी मिलता है और चौथा क्वार्टर में सात से पचास रुपये पर पॉलिसी मिलता है। इसके अलावा प्रधानमंत्री जीवन ज्योति बीमा ऑटो रिन्यूअल अगर आपका होता है तो छः रुपये पर रिन्यूअल आपको देखने को मिल जाता है। इतना कमीशन आपको Bank Of Baroda के CSP में मिलता है। प्रधानमंत्री सब बीमा योजना जो फ्रेश नया ऑनलाइन करते हैं उसमें एक रुपया पर अकाउंट पे मिलता है। अगर आप ए पी वाई करते हैं फ्रेश ऑनलाइन इनरोलमेंट तो आपको बैंक के तरफ से जो दिया जाएगा फाइनेंशियल ईयर के अनुसार उसी पे आपको मिलेगा। इसके अलावा हम लोग इक्कीसवां नंबर पे आते हैं रिक्वेस्ट फॉर न्यू चेकबुक। अगर नया चेकबुक अप्लाई करते हैं पाँच रुपये पर चेकबुक अप्लाई करने पे आपको दिया जाएगा। अगर आप चेकबुक स्टॉप करते हैं तो पाँच रुपये रिक्वेस्ट आपको मिलेगा। तेईस नंबर पे आते हैं एप्लीकेशन फॉर रुपये डेबिट कार्ड। अगर एटीएम कार्ड अप्लाई करते हैं तो दस रुपये पर कार्ड आपको दिया जाएगा। इसमें टोटल तेईस वर्किंग आपको देखने को मिल जाता है, तेईस काम कर सकते हैं। इसमें no commission in payable on round tripping of transaction. अगर आप एक ट्रांजेक्शन को जैसे दस हज़ार को पाँच पाँच हज़ार करके दो बार निकालेंगे वो राउंड ट्रिपिंग में आ जाता है, तो वो अगर काम करते हैं तो आपको जो कमीशन है वो नहीं मिलेगा। इसको ध्यान में रखते हुए अगर आप दो ट्रांजेक्शन ना करें तो इस तरह से आप यहाँ पे देख सकते हैं कमीशन आपको दिया गया है। बहुत ही अच्छा कमीशन Bank Of Baroda के ग्राहक सेवा केंद्र में मिल जाते हैं। अगर आप Bank Of Baroda के ग्राहक सेवा केंद्र लेना चाहते हैं बिहार झारखंड में तो आप हमसे संपर्क कर सकते हैं।
I hope कि वीडियो आपको बहुत ही अच्छा लगा होगा। इस वीडियो के माध्यम से हम लोगों ने जाना कि जो Bank Of Baroda के ग्राहक सेवा केंद्र होते हैं उसमें आपको जो जो काम होता है उसमें सारी जो कमीशन होती है वो उसमें आपको क्या मिलता है पूरी जानकारी इस वीडियो में दी गई है। अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा तो प्लीज़ लाइक जरूर करिएगा। अगर आप हमारे चैनल पे पहली बार आए हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर करिएगा। आज तक इतना ही। लेटेस्ट टेक्नोलॉजी वीडियो को देखते रहने के लिए धन्यवाद।